नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel. दोस्तों, आप लोग Rottweiler खरीदते हो, pitbull खरीदते हो, ग्रेट डेन खरीदते हो, german shepherd खरीदते हो, बहुत सारा dog खरीदते हो, लेकिन बाद में वो बड़ा नहीं हो पाता है, उसका बॉडी ग्रो नहीं कर पाता है, हेड ग्रो नहीं कर पाता है और वो दिखने में ऐसा लगता है कि ये तो नॉर्मल dog है, मज़ा नहीं आता है, वो फील नहीं आता है कि Rottweiler दिखने में जैसा होना चाहिए वैसा नहीं बना। तो आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा वो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा और दोस्तों आप लोग ट्राई करके देख लेना, फिर मुझे बोल सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक प्यारा सा Rottweiler का पप्पी आपको दिखाई पड़ रहा है, बहुत ही मासूम है, मेरे ही टाइसन का ये पप्पी है, अभी बहुत ही छोटा है। तो मैंने सोचा कि बहुत सारे पेट पेरेंट को ये दिक्कत होता है, उसके मदर फादर इंपोर्ट लाइन के होते हैं और जब वो घर पे लाते हैं बाद में एक साल के बाद, डेढ़ साल के बाद वो ग्रो नहीं कर पाता है, मज़ा नहीं आ पाता है। तो मैंने डॉग्स तीन साल से रखना स्टार्ट किया है और मैंने बहुत सारी चीज़ों को महसूस किया है और मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा जो कि हंड्रेड परसेंट वो वर्क करेगा ही किसी भी कीमत पे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिसका नाम है Pomtoy Anurag. इसी तरह में आपको नीचे सब्सक्राइब मिलेगा और बाद में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं एक छोटे से एग्जाम्पल दे करके आपको समझाना चाहूँगा। कुछ दिन पहले मैंने एक बत्तख खरीदा था। बत्तख आप लोग समझते होंगे, डक। दोस्तों वो दीपावली के दिन मैंने खरीदा था और, और दोस्तों दो मंथ तक मैंने उस बत्तख को बहुत ही अच्छे तरीके से खाना खिलाया। उसको मैं मछली खिलाता था, मुर्गा खिलाता था, चावल खिलाता था बहुत ही ज़्यादा। और मेरे साथ ही एक औरत थी, वो भी खरीदी थी बत्तख, चार बत्तख उसने खरीदी थी और मैंने केवल दो खरीदा था। तो दोस्तों दो महीना तक मैंने अपने बत्तख को काफ़ी अच्छे से खिलाया। जो लेडी थी उससे, उसके बत्तख से ज़्यादा बेटर मैंने अपने बत्तख को खिलाया था। लेकिन दोस्तों दो मंथ के बाद मैंने सोचा कि अब मेरा बत्तख तो इतना बड़ा हो गया है, दिखने में कितना प्यारा है। तब मैंने क्या किया कि सोचा कि चलो अब जाते हैं उस औरत के बत्तख को देखने के लिए। अब दोस्तों उसके बत्तख को जब मैं देखने के लिए गया तो मैं शौक रह गया। दोस्तों मेरा जो बत्तख था वो मात्र इतना बड़ा था और उसका जो बत्तख था इतना बड़ा हो गया था मात्र दो महीने में। और मेरा जो बत्तख था उसका पूरा मतलब विंग्स भी नहीं आया हुआ था। तो आप समझ लो कि कितना बड़ा गैप था, कितना बड़ा चेंज था और मैंने उससे बढ़िया खाना ही खिलाया था। अब दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये चेंजेस कैसे हैं और ये चेंजेस आप अपने प्यारे से dog पे कैसे अप्लाई कर सकते हो कि उसको एकदम रॉयल कैनिन खिला देते हो, पेडिग्री खिला देते हो, स्टार्टर खिलाते हो और आपका dog एकदम पतला का पतला ही रह जाता है।
अब दोस्तों चलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि उस बत्तख के साथ मैंने कहाँ पे गलती कर दी, वही गलती मैंने आ, सीखा और अपने dog के साथ अब सुधारूंगा। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि मेरे पास जो डक था वो कमज़ोर कैसे रह गया। दोस्तों सबसे पहले तो आप समझ लीजिए कि मेरे पास जो डक्स थे उसको मैंने खाना तो अच्छा खिलाया, टाइम पर खाना खिलाया, लेकिन उसका मैं एक्सरसाइज नहीं करवाता था। उसको मैं एक पिंजरा में बंद करके छोड़ देता था। जब खाना खिलाना रहता था तब मैं बाहर निकाल देता था और उस समय वो खाती थी, थोड़ा बहुत घूम लेती थी, बस इतना ही। लेकिन दोस्तों जो औरत बत्तख खरीदी थी वो 24 घंटा उसको खोल के रखती थी। वो दिन जब होता था तो वो निकलता था सारा बत्तख और नदी में चला जाता था। दिन भर एक्सरसाइज, दिन भर एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज करते करते जो उसका बत्तख था मात्र दो दिन में पूरा का पूरा ग्रो हो गया और मेरा बत्तख मात्र हाफ ही ग्रो किया था, पूरा विंग्स भी नहीं आया था। तो सेम चीज़ आपके dog के साथ भी होता है। आप उसको रॉयल कैनिन खिला दो, चिकन खिला दो, कुछ भी खिला दो, आपका dog ग्रो नहीं होगा। आपको इसके लिए उसको खोल के रखना होगा, एक्सरसाइज करवाना होगा। जितना वो एक्सरसाइज कर सकता है उतना एक्सरसाइज आपको करवाना पड़ेगा। जितना इसके बॉडी के लिए फिट है उतना एक्सरसाइज आपको करवाना पड़ेगा, तभी आपका dog फुली ग्रो होगा और एक शेर के जैसा बन पाएगा, नहीं तो वो एकदम बहुत ही कमज़ोर और पतला दिखेगा। अब दोस्तों मैं आपको बतलाता हूँ कि आपको एक्सरसाइज किस तरीके से करवाना है। दोस्तों एक्सरसाइज आप इसको प्लेइंग करवाइए, मतलब कि उसको बॉल के साथ प्लेइंग करवाइए। कम से कम दो टाइम आपको रनिंग करवाना है, एक्सरसाइज करवाना है। और खाने में आपको क्या देना है ये मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों खाने में आपको इसको देना है स्टार्टर, पप्पी फूड देना है एक साल तक, ये तो आपको मेन इंग्रेडिएंट में रखना ही है। और उसके बाद आपको चिकन, एग, अंडा ये सब पर टूट के पड़ जाना है। जितना आप अपने dog को खिला सकते हो और इसके लिए जितना बेनिफिशियल है उतना आप लोग खिलाइए। तीन मंथ के एज के बाद ही चिकन वगैरह देना सही रहेगा, उससे पहले भी बहुत सारे लोग खिलाते हैं, तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करके खिला सकते हो। तो उसके बाद आप अपने dog का जो ग्रोथ देखोगे ऐसा अमेजिंग होगा कि आप लोग सोच नहीं सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ग्रो करेगा। तो एक्सरसाइज इज़ मस्ट. और साथ ही साथ हेड ग्रो करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसको आप लोग च्यू बोन जो आता है वो दीजिए, जो स्ट्रॉन्ग वाला होता है। लेकिन याद रखिएगा कि अगर आपका dog उसको निगल जाता है तब वो मत दीजिएगा, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग होता है, स्टमक में जा कर के फंस जाएगा, दिक्कत करेगा। तो अगर आपका dog उसको थोड़ा थोड़ा चबाता है, साइड से चबाता है, धीरे धीरे खाता है, तब आप अपने dog को दीजिए, तब आपका dog उसको चबाएगा धीरे धीरे, इसका जो हेड है वो भी ग्रो होगा और ये चबाना भी सीखेगा। तो ये एक छोटा सा वीडियो था जो मैंने खुद महसूस किया था, वो वीडियो, वो थिंग मैंने आपको बताया है। शायद ये चीज़ आपको पता भी होता, लेकिन इस चीज़ पे आप लोग गौर करोगे नहीं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। दोस्तों चीज़ें सबको पता होती हैं लेकिन अप्लाई कोई नहीं करता है, तो मैंने सोचा कि उस चीज़ को आपको रिमाइंड कर दूं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। और दोस्तों ऐसे ही dog से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बतलाता रहता हूँ।
जो कि बहुत ही सिंपल होता है, जानने वाला चीज़ होता है, लेकिन आप लोग मिस कर देते हो, उसको जान नहीं पाते हो, उसको पहचान नहीं पाते हो। तो मैं आपको उसको रिमाइंड करता हूँ, बतलाता हूँ और एकदम सिंपल सिंपल टिप्स से आपके dog को हैप्पी, हेल्दी, स्ट्रॉन्ग, बहुत ही प्यारा बनवाता हूँ। तो दोस्तों ये वीडियो था, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आप लोग हमारे Instagram पेज पर भी आ सकते हो, वहाँ पर बहुत सारे अमेजिंग चीज़ आपको मिलेंगी, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और डॉग्स के लिए जो प्यारा सा च्यू होता है उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग बाय कर लीजिएगा। दोस्तों हम लोग मिलते हैं बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।